Hello friends, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। आज एक बहुत ही खूबसूरत हाउस प्लांट के साथ आई हूँ फ्रेंड्स, और इस प्लांट का नाम ड्वार्फ फाइकस है। ये देखिए, वैसे तो फाइकस प्लांट की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। ये जो वैरायटी है इसकी ड्वार्फ वैरायटी है। ड्वार्फ वैरायटी छोटे ही साइज़ की होती हैं, इसकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती है। लेकिन कुछ वैरायटीज़ है जिसकी हाइट काफ़ी चली जाती है, काफ़ी ऊंचे प्लांट्स हो जाते हैं, वो बड़े पेड़ की तरह बन जाते हैं। फाइकस प्लांट को विपिंग फिग भी कहते हैं। आप इन प्लांट्स को इंडोर और Outdoor दोनों जगह ही रख सकते हैं। अगर Outdoor रखा है तो बशर्ते कि आप ऐसी जगह में रखें जहाँ पे बहुत ज़्यादा कड़ी धूप इन plants को ना मिले, वरना इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो सफ़ेद हो के गिरने लगेंगी या फिर पत्तियाँ जल भी सकती हैं कड़ी धूप की वजह से। तो ध्यान रखें इस बात का। और अगर इंडोर रखा है तो ऐसी जगह में रखें जहाँ पे इस प्लांट को ब्राइट, कड़ी ब्राइट लाइट मिले। अगर किसी खिड़की के पास रखते हैं तो इस प्लांट को अच्छी रोशनी मिलेगी और प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी। अगर प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी आप लोगों को चाहिए, आप चाहते हैं कि आपका प्लांट हेल्दी ग्रोथ करे, तो इन plants को कम से कम अगर घर के अंदर इंडोर रखा हुआ है तो सुबह की कम से कम दो से तीन घंटे की हल्की धूप इन plants को महीने में तीन से चार बार दिखा दिया करें तो plants की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और plants हेल्दी ग्रोथ भी करते रहेंगे। ये जो plants होते हैं फ्रेंड्स, इन जैसा कि मैंने बताया कि बॉन्साई बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते हैं, उसी तरह ये जो plants होते हैं ये बहुत ही पॉपुलर हाउस प्लांट में से एक हैं और ये नासा द्वारा अप्रूव जो Air Purifying Plants होते हैं टॉप टेन, ये टॉप सेवन के लिस्ट में आता है। ये one of the best air purifier plant में से एक प्लांट है। बहुत ही अच्छे एयर प्यूरीफायर हैं, हवा को साफ़ करने वाले पौधे होते हैं ये। कटिंग से बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं आप। और ये जो plants होते हैं फ्रेंड्स, इसकी बहुत सारी स्पीसीज़ होती हैं। इसकी लगभग 800 तरह की, यानी कि 800 स्पीसीज़ पाई जाती हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड. और इंडिया में इसकी वैरायटी कम से कम 31 तरह की आप लोगों को थर्टी वन तरह की जो इसकी वैरायटीज़ है वो अवेलेबल हैं, मिल जाएंगी आप लोगों को भारत के अंदर। ये जो plants होते हैं फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने बोला कि हवा में घुले हुए जो टॉक्सिन्स होते हैं, एयर प्यूरीफायर हैं, तो हवा में घुले हुए टॉक्सिन जैसे फॉर्मेल्डिहाइड, बेंजीन, टॉयलिन, इस तरह के जो केमिकल्स होते हैं उनको हवा से साफ़ बनाते हैं। ये plants ह्यूमिडिटी लविंग plants हैं, तो इन plants में ह्यूमिडिटी बनाए रखने के लिए अगर आप इंडोर इन plants को रखते हैं तो या तो ह्यूमिडिटी बनाए रखने के लिए आप रेगुलर बेसिस पे इसमें मिस्टिंग करें, पानी का छिड़काव करते रहें जिसका इस इसमें ह्यूमिडिटी लेवल बनी रहे। और अगर आप छिड़काव नहीं कर सकते हैं, इतना टाइम नहीं है आपके पास फ्रेंड्स कि आप इस प्लांट में मिस्टिंग करते रहें, तो आप किसी ट्रे में पानी भरकर और उसमें छोटे-छोटे पेबल्स आते हैं, छोटे-छोटे जो पत्थर होते हैं उसको आप डाल के पानी के ऊपर ट्रे, जैसे ट्रे है, ट्रे में पत्थर डाला, फिर उसमें पानी भर के इस पॉट को उसके ट्रे के ऊपर रख देते हैं तो इससे भी इसकी जो ह्यूमिडिटी लेवल है बनी रहती है। बात करते हैं इसकी मिट्टी की तो फ्रेंड्स इसको बहुत पोरस यानी कि बहुत हल्की मिट्टी बना के दें। अगर मिट्टी आप मिला रहे हैं तो एक हिस्सा मिट्टी के साथ आप उसमें रेत, बालू, बजरी मिला सकते हैं, सैंड भी जिसको बोलते हैं। अगर आपके पास सैंड नहीं है तो आप उसमें एक हिस्सा आप उसमें कोकोपीट का भी मिला सकते हैं। कोकोपीट मिट्टी को हल्की बना देती है और प्लांट को ख़राब होने से भी बचाती है तो वो भी आप मिला सकते हैं। साथ में आप एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट मिला सकते हैं या फिर गोबर की खाद मिला सकते हैं। ये सारी चीज़ों को मिलाकर आप पॉटिंग मिक्स तैयार करें। अगर हाँ फंजीसाइड पाउडर हो तो वो भी ज़रूर एक चम्मच इसके पॉटिंग मिक्स में डाल दें गमले की मिट्टी में। तो plants की ग्रोथ बहुत अच्छी होती रहेगी, कीड़े मकोड़ों से आपका प्लांट बचा रहेगा। अपने प्लांट को हेल्दी बनाए रखने के लिए फ्रेंड्स धूप ज़रूर दिखा दिया करें, जैसा कि मैंने बताया है। धूप से plants की ग्रोथ अच्छी होती है और कीड़े मकोड़ों की जो इसमें जो कीड़े मकोड़े का ख़तरा होता है इसमें वो कम हो जाता है, इसलिए plants को धूप दिखाना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं कि इस प्लांट को खाद खाद किस तरह से देनी चाहिए। तो ये प्लांट बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। इन plants को आप नाइट्रोजन रिच Fertilizer आता है फ्रेंड्स, लिक्विड Fertilizer आप लोगों को ऑनलाइन भी मिल जाएगा या फिर किसी नर्सरी में बहुत ईजिली मिल जाएगा। तो एन पी के आप जो बैलेंस रेशियो का होता है, जैसे बैलेंस रेशियो eight eight is to eight is to eight, वो आप दे सकते हैं एक चम्मच एक लीटर पानी में महीने में एक से दो बार आप हर पंद्रह दिन में डाल सकते हैं इसके ऊपर। तो ये प्लांट बहुत खुश रहते हैं। ये तो लिक्विड Fertilizer है, इसके अलावा आप गोबर की खाद भी दे सकते हैं महीने में एक बार, या फिर वर्मी कंपोस्ट हो तो वो भी दे सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि खाद की मात्रा बहुत ज़्यादा ना दें। गमले की मिट्टी, गमले के साइज़ के हिसाब से आप खाद डालें। अगर आप ज़्यादा खाद डाल देंगे प्लांट में तो आपकी प्लांट की पत्तियां जलने लगेंगी और आपका प्लांट भी ख़राब हो सकता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा खाद भी ना डालें और इन plants को हमेशा धूप ज़रूर दिखा दिया करें। ये मैं बार-बार कह रही हूँ, प्लांट की हेल्दी ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। तो यही था आज का हमारा plant video friends. I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.